Hello dear students, welcome to my channel. जैसा कि मैंने आपको पहले सेट टू के लिए Sample Paper दिया था, तो आज के वीडियो लेक्चर में मैं आपको सेट टू का जो class 10th का Sample Paper दिया था उसका सॉल्यूशन करवाने जा रही हूँ Maths का। ठीक है, नवंबर के एंड में या दिसंबर के फर्स्ट वीक में आपका summative assessment test number two hundred percent conduct होना है। तो ये Sample Paper आपको आपकी प्रिपरेशन में बहुत हेल्पफुल रहने वाला है। तो जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो। भाई क्या फ़ायदा होगा, अभी ये आपका सेट है, इसके बाद आपका टेंथ क्लास का और ट्वेल्थ क्लास का भाई क्या होना है, प्री बोर्ड का एग्ज़ाम होना है, जिसके लिए भी मैं Sample Paper लाऊंगी, सॉल्यूशन कराऊंगी। और मैं हर साल सभी बच्चों के लिए, टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों के लिए एक सुपर फास्ट रिवीजन सीरीज लाती हूँ, जिसमें एक चैप्टर को मैं एक पूरी वीडियो में कंप्लीट कराती हूँ और उसके इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस भी कराती हूँ। तो इस तरह की मेरी सभी अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखें और अपने फ्रेंड्स को शेयर भी करना है। तो Sample Paper आपने पहले ही देख लिया होगा, अभी हम स्टार्ट करते हैं इसका सॉल्यूशन। आ, जैसा कि आपको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं ना, कुछ बच्चों को दिक्कत हो सकती है दिखने में, तो देखो बिल्कुल साफ, क्योंकि मोबाइल का स्क्रीन छोटा होता है ना। तो ये देखो भाई, अब अपना सबसे पहला जो है अपने डायरेक्शंस हैं भी दस क्वेश्चन एक एक नंबर के हैं, ग्यारह बारह दो दो नंबर के हैं और तेरहवां और चौदहवां तीन तीन नंबर के हैं। सेम इंस्ट्रक्शंस आपकी इंग्लिश में है। पूरा पेपर मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में बता दिया है और दोनों में ही मैं कोशिश करूंगी कि सॉल्यूशन करवा सकूं। तो हम सेक्शन नंबर ए से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर वन। ये कहता है कि भैया sine two A is equal to two sine A कब ट्रू होता है, when A is zero degree, thirty degree, forty five या सिक्सटी। तो आपकी क्लास के लेवल पर आप इसको वेरीफाई करने के लिए केवल पुट ही कर सकते हो, ठीक है। जब हम इलेवेंथ क्लास में जाते हैं तो वहाँ और भी हमारे पास आइडेंटिटीज़ आ जाती हैं और भी मेथड्स आ जाते हैं। तो साइन टू ए और टू साइन ए कब बराबर होगा, तो चारों वैल्यूज़ को बारी बारी से चेक करो। पहला आंसर जीरो है, मैं ए की जगह जीरो रखने जा रही हूँ, तो साइन टू इंटू जीरो और राइट में भी मैंने रख दिया two into sine zero. Two को जीरो से मल्टीप्लाई करोगे जीरो आएगा, तो ये तो बनेगा साइन ऑफ जीरो डिग्री और राइट में भी बनेगा two times sine of zero degree. Sine of zero degree zero होता है, यहाँ भी जीरो आएगा, जीरो को टू से मल्टीप्लाई करोगे जीरो, ये तो आंसर इक्वल आ गया। जीरो रखते ही हमारा आंसर इक्वल आ गया और ये हमारा इसमें एक ही ऑप्शन करेक्ट होना है, तो वो ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा कि ये दोनों रिजल्ट्स इक्वल तभी होंगे जब हमारी ए की वैल्यू जीरो आएगी। तो हमें थर्टी, फोर्टी फाइव और सिक्सटी को चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है। क्लियर है, समझ आ गया। सेकंड क्वेश्चन पर चलते हैं।
आ, थोड़ा और इसको ऊपर कर लेते हैं। देखो भाई क्वेश्चन नंबर सेकंड देखेंगे, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों एक ही बार में समझ जाना। भाई पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के बिंदु P पर स्पर्श रेखा O से जाने वाली रेखा को क्या ऊपर मिलती है, टेंजेंट है, एक सर्कल है। सबसे पहले तो मैं सर्कल ड्रॉ कर लेती हूँ। यहाँ पर देखो भाई क्वेश्चन नंबर टू मैं करवा रही हूँ। सबसे पहले तो मैंने ये सर्कल ड्रॉ कर लिया। इसके बिंदु P पर, P पॉइंट पर, सर्कल पर एक पॉइंट है P, जिस पर एक टेंजेंट है, स्पर्श रेखा है, जिसको हम अगर आगे बढ़ाते हैं तो सेंटर से एक लाइन जा रही है, ये सेंटर है, ये केंद्र है O, और O से आगे जाकर ये इसको यहाँ Q पर मीट कर रहा है। ये है सारी कहानी, समझ आ गया। और the tangent P Q at point P of a circle of radius five centimetre, ये रेडियस है आपका ओ पी, ये फाइव सेंटीमीटर है, meets a line through the centre O at a point Q such that O Q is twelve। तो ये वाली जो लाइन है ओ क्यू, ये अपनी ट्वेल्व सेंटीमीटर है और ये five। Find the length of P Q, P Q की लंबाई आपने बतानी है। अब ये ऑलवेज राइट एंगल ट्रायंगल बनता है, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है। ये आपका टेंजेंट है, ये रेडियस है, तो टेंजेंट और रेडियस जहाँ मिलते हैं वो एंगल 90 होता है। तो ट्रायंगल ओ पी क्यू जो है वो एक समकोण त्रिभुज बन गया। ये एंगल 90 है, तो इसके बिल्कुल सामने वाली भुजा जो होगी वो हमारा कर्ण होता है, हाइपोटेन्यूज होता है। क्लियर हो गया। तो आप पाइथागोरस थ्योरम लगा दीजिए, hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square. Clear है, समझ में आ रही है मेरी बात आपको? थोड़ा इधर कर लेते हैं, अब देखो अच्छे से और भी समझ आएगा। अब हाइपोटेन्यूज का मतलब है बच्चे O Q whole square is equal to O P whole square plus P Q whole square. Put the values. O Q कितना है ट्वेल्व होल स्क्वायर, ओ पी कितना है फाइव होल स्क्वायर और plus P Q whole square. ये हो गया वन फोर्टी फोर, ये हो गया twenty five plus P Q whole square. Okay, forty twenty five को ना लेफ्ट में ले आओ, ट्वेंटी फाइव को लेफ्ट में ले आओ, one forty four minus twenty five is equal to P Q square. ये वन हंड्रेड नाइनटीन आएगा पी क्यू स्क्वायर। दोनों तरफ जब आप स्क्वायर रूट करेंगे तो आपकी पी क्यू की value one hundred nineteen under root centimetre आएगी, जो कि आप देख सकते हो आपका ऑप्शन नंबर डी है। ठीक है, इजी था मेरे ख्याल से, कुछ भी इसमें आपका मुश्किल नहीं था। पूरा क्वेश्चन मैंने एक फ्रेम में ला दिया है, आप आसानी से इसको समझ सकते हो। अब चलते हैं अपना क्वेश्चन नंबर थ्री पर, बिल्कुल वर्बल है, यहीं पर मैं बता दूंगी क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है। Nine into secant square A minus nine tangent square A, दोनों में से जल्दी से नाइन को कॉमन ले दो तो ये बन गया secant square A minus tangent square A, और secant square A minus tangent square A की आइडेंटिटी कितनी होती है, वन होती है, तो ये पूरी वैल्यू वन हो जाएगी और ये नाइन इंटू वन नाइन आ जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर, ठीक है। और ये बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो मैंने प्रीवियस ईयर के सेट से आपके लिए हैं, ठीक है ना, वहीं से आपके क्वेश्चंस बार-बार आपसे पूछे जाते हैं, तो इन सभी क्वेश्चंस की आपने अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। साथ में एक बात और मैं यहाँ पर कहना चाहूँगी, आ, कुछ बच्चे आ, कहते हैं कि भाई प्रैक्टिस के लिए, तो देखो ये आपको मैं सैम्पल पेपर सजेस्ट करूँगी Educazone का। Educazone का सैम्पल पेपर है ये, इस पर CBSE भले ही लिखा हुआ है, लेकिन ये पेपर अपने HBSE के लिए भी बहुत हेल्पफुल है, क्योंकि सारा पैटर्न वही आ चुका है, standard बेसिक CBSE से आ चुका है, तो अब आपको कहीं अलग जाने की ज़रूरत नहीं है। जिन बच्चों को अच्छे से प्रैक्टिस करनी है वो इस सैम्पल पेपर को परचेज़ करें। class 10th के लिए standard अपना सैम्पल पेपर है ये, टेन सैम्पल पेपर्स मिलेंगे, प्रीवियस ईयर पेपर्स मिलेंगे और प्रैक्टिस पेपर मिलेंगे। तो मैं रिकमेंड करूँगी कि आप इस सैम्पल पेपर को अपना परचेज़ करें और इससे अपनी प्रिपरेशन करें। Same sample paper class twelfth के लिए भी बनाया है और अदर सब्जेक्ट्स के लिए भी बनाया है। मैं ये भी कहना चाहूँगी, देखो ये ट्वेल्थ के लिए, तो आप अपने ट्वेल्थ के भाई बहन को भी अपना सजेस्ट कर सकते हो, और अदर सब्जेक्ट्स के लिए भी Educazone के सैम्पल पेपर्स अवेलेबल हैं। जो इनका परचेज का लिंक है, आप इसको कहाँ से परचेज कर सकते हो, तो वो लिंक मैं आपको DESCRIPTION बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहाँ से अपना लिंक देखकर परचेज कर सकते हो, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं भैया क्वेश्चन नंबर फोर पर। एक वृत्त का, बड़े ध्यान से समझना है, एक वृत्त का क्षेत्रफल बताओ जिसकी परिधि चवालीस सेंटीमीटर है। Find the area of a circle. अब भैया एरिया ऑफ ए सर्कल क्या होता है, pi r square. Pi r square का मतलब मुझे रेडियस चाहिए, बट इसने रेडियस नहीं दे रखा, सरकमफ्रेंस दे रखी है 44 सेंटीमीटर। तो हमने मान लिया कि हमारे सर्कल का जो रेडियस है, जो त्रिज्या है वो आर है, जो परिधि है, जो सरकमफ्रेंस है वो 44 है, और परिधि का फॉर्मूला होता है, सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला होता है टू पाई आर. इसकी हेल्प से पहले हमें आर मिलेगा और आर से रेडियस से फिर हम इसका क्या निकालेंगे, एरिया निकालेंगे। तो ऐसे थोड़ा आइडिया लेना होता है कि भाई किस तरीके से हम कर सकते हैं। देखो बाईस दूनी चौवालीस, फोर्टी फोर से फोर्टी फोर कैंसिल, राइट साइड में कितना बच जाएगा वन, सेवन को इधर ले जाओ तो आर की वैल्यू सेवन सेंटीमीटर आ जाएगी। और जब रेडियस आ गया तो एरिया यानी क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, पाई का मतलब ट्वेंटी टू बाई सेवन और रेडियस का स्क्वायर यानी रेडियस सेवन आया है, सेवन से सेवन कैंसिल हो जाएगा, ट्वेंटी टू इंटू सेवन यानी one hundred fifty four centimetre square आ जाएगा, जो कि अपना ऑप्शन नंबर ए है।
ओके, मैं बहुत ही जल्द हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए भी आपको सैंपल पेपर मैं सजेस्ट करूंगी। कुछ बच्चे अपने भेजे से हिंदी मीडियम के, उनको प्रॉब्लम होती है, तो हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए भी, हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए भी मैं बहुत जल्द आपको बताऊंगी कि कौन सा सैंपल पेपर आपको परचेज करना चाहिए। मैं थोड़ा एनालाइज अभी कर रही हूँ, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ। चलते हैं भैया क्वेश्चन नंबर फाइव पर। समकोण त्रिभुज एबीसी में, in right angle triangle ABC, आ, ये देख लो, थोड़ा सा और जूम कर देती हूँ मैं इसको। तो ये अपना है राइट एंगल्ड ट्राइंगल एबीसी और ये एंगल थीटा है, तो आपने कॉस थीटा बताना है। तो कॉस क्या होता है? बेस बाय हाइपोटेन्यूज। भैया कॉस थीटा क्या होता है? बेस बाय हाइपोटेन्यूज। और जब ये एंगल है तो इसके साथ वाली साइड बेस होती है और ये वाली साइड हाइपोटेन्यूज। तो बेस का नाम है बीसी और हाइपोटेन्यूज का नाम है एसी, क्योंकि हाइपोटेन्यूज 90 के एंगल के जस्ट सामने होता है। तो कॉस थीटा की वैल्यू आएगी बीसी बाय एसी, जो कि ऑप्शन नंबर बी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, वृत्त को दो बिंदुओं पर काटने वाली रेखा छेदक रेखा कहलाती है। Line intersecting a circle in two points is called secant. Yes it's true, बिल्कुल सही है। वृत्त को जो रेखा दो जगह पर काटे उसे इंग्लिश में सीकेंट और हिंदी में छेदक रेखा कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ जाओ। टेंजेंट ए का मान हमेशा एक से कम होता है। The value of tangent A is always less than one. No, it's false, गलत है। क्यों? टेंजेंट की वैल्यू भैया, टेंजेंट की वैल्यू बच्चे 60 डिग्री पे, एक मिनट थोड़ा सा इसको यहाँ से साफ कर लेते हैं ना, अच्छे से आपको दिखाई दे। मेरे वीडियोज़ अच्छे लगे हैं, आपको हेल्पफुल लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया करें। टीचर को भी एनकरेजमेंट मिलता है, भाई हमें भी अच्छा लगता है कि बच्चों ने सब्सक्राइब किया है, तो हम और भी ज़्यादा कोशिश करते हैं आपके लिए अच्छा लेक्चर बनाने की। तो टेंजेंट 60 की वैल्यू होती है रूट थ्री। रूट थ्री का मतलब होता है वन पॉइंट सेवन थ्री टू, जो कि वन से ग्रेटर है। इसका मतलब ये रॉन्ग कह रहा है, ये फॉल्स है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाओ तो यहाँ से साफ कर देते हैं। देखो जरा, यदि टेंजेंट ए चार बटा तीन है, tangent A is four by three, then find sine A. बहुत सिंपल, इस तरह का क्वेश्चन जब भी आ जाए तो एक राइट एंगल्ड ट्राइंगल बनाओ। एंगल का नाम ए है तो उसको हमेशा नीचे लो, इसको कोई भी नाम दे दो, मान लो बी नाम दे दिया, मान लो सी नाम दे दिया। तो बच्चे जो टेंजेंट ए अपना होता है उसकी वैल्यू क्या होती है? Perpendicular by base. परपेंडिकुलर अपना ये वाला होगा, ठीक है, ये वाला अपना परपेंडिकुलर है यानी कि बीसी, और बेस कितना है ए बी, ठीक है, ये परपेंडिकुलर है और ये अपना बेस है। अब टेंजेंट ए की वैल्यू इसने दी है फोर बाई थ्री, Is equal to B C by A B. वैसे तो ये क्वेश्चन लंबा होता है, रेशियो का है, हम के लेके करते हैं, लेकिन वन मार्क का है, हम ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। बी सी फोर आ जाएगा और ये थ्री। इसकी हेल्प से पहले हाइपोटेन्यूज निकाल लो। हाइपोटेन्यूज कैसे निकलता है, परपेंडिकुलर अभी यूज़ किया है मैंने, फिर दोबारा कर रही हूँ। फोर स्क्वेयर प्लस थ्री स्क्वेयर यानी कि सिक्सटीन प्लस नाइन यानी कि ट्वेंटी फाइव। दोनों तरफ जब आप अंडर रूट करोगे तो हाइपोटेन्यूज की वैल्यू यहाँ पर कितनी आ जाएगी, फाइव। तीनों साइड्स आ गई राइट एंगल ट्रायंगल की। जब तीनों साइड्स आ जाती हैं तो कुछ भी वैल्यू हम निकाल सकते हैं। तो हमें साइन ए बताना है। साइन क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर फोर है, हाइपोटेन्यूज फाइव है, तो आपका आंसर फोर बाय फाइव आ जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर फोर बाय फाइव आ जाएगा। एक बात मैं यहाँ क्लियर कर दूं कि मैं बार बार आपको अच्छे से डिटेल में बोल बोल के समझा रही हूँ तो इतना टाइम लग रहा है, वरना इन क्वेश्चंस में इतना टाइम लगता नहीं है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। वृत्त की परिधि और व्यास का अनुपात बताओ। Find the ratio of circumference and the diameter of a circle. जो प्रीवियस क्वेश्चन है वो मैंने, हाँ जी, इंग्लिश और हिंदी मीडियम में सेम था तो मेरे ख्याल से कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब यहाँ दोनों का मैं बता देती हूँ। Ratio of circumference and diameter, परिधि और व्यास। तो जब भी ऐसा कुछ आता है तो पहले वाले को पहले नंबर पे रखना है और दूसरे वाले को आपने दूसरे नंबर पर रखना होता है। सुन रहे हो ना मेरी बात को? यानी परिधि को ऊपर रखना है, व्यास को नीचे रखना है, सरकमफ्रेंस को ऊपर रखना है, डायामीटर को नीचे। सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, डायामीटर का फॉर्मूला होता है टू are, to से टू कैंसिल, are से आर कैंसिल, ऊपर पाई बच गया, नीचे कुछ नहीं है, वन है, तो रेशो आ जाएगा पाई रेशो वन। ठीक है, आप इसको पाई रेशो वन ही लिखना, लेकिन इन जनरल आप ऐसे भी कर सकते हो, पाई की वैल्यू लगभग ट्वेंटी टू बाई सेवन होती है, रेशो वन, तो सेवन उधर चला जाएगा तो ट्वेंटी टू रेशो सेवन भी आ जाता है, बट मैं ये रिकमेंड नहीं करूंगी, ये आपका करेक्ट आंसर होगा। गॉट it, समझ आ गया? कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे बेझिझक लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में। और ये हमारा वन मार्क का लास्ट क्वेश्चन है। थीटा कोण वाले त्रिज्यखंड की संगत चाप की लंबाई बताओ। बहुत आसान, ये सर्कल है, ये आपका सेक्टर है। Find the length of corresponding arc of a sector. तो ये तो पूरा अपना सेक्टर हो गया, क्लियर है, दिख गया था आपको। उसका ये एंगल थीटा है, तो आर्क ये है भैया, इसकी लेंथ आपने बच्चे बतानी है। तो आर्क का लेंथ का क्या फॉर्मूला होता है, बिल्कुल सिंपल है, theta by three sixty into two pi r. ये हमारा फॉर्मूला आ जाता है आर्क लेंथ का। क्लियर है? अब हम आगे चलते हैं सेक्शन नंबर बी पर।
तो सेक्शन नंबर बी में हमारे टू मार्क्स के टू क्वेश्चंस आएंगे। थोड़ा सा इसको क्लीन कर लेते हैं बोर्ड को, और अब चलते हैं अपने इस क्वेश्चन पर। टू मार्क्स में डाला है ये क्वेश्चन मैंने, प्रूव that या सिद्ध करो कि, ठीक है। तो ये है आपका secant A into one minus sine A into secant A plus tangent A is equal to one. Clear हो गया, यही है ना, ये देख लो, ये सारा रिजल्ट है जो मैंने यहाँ राइट कर दिया। इसको इक्वल टू वन प्रूव करना है, तो थोड़ा सा और इसको बोर्ड को क्लीन कर लेते हैं अपना साफ सुथरा। आप देखते हैं। अब मेरी बात सुनो, जब भी इस तरह का क्वेश्चन है सबसे पहली कोशिश आप किया कीजिए कि सबको साइन कॉस में बदल ले, वो कंपैरेटिवली इजी पड़ता है। तो सीकेंट को जब हम कन्वर्ट करेंगे तो सीकेंट होता है वन बाय कॉस ए, इसको एज it is रखना है सेकंड क्योंकि साइन में है। थर्ड ब्रैकेट पे आ जाओ तो सीकेंट ए होता है one by cos A, tangent A होता है बच्चे sine A by cos A. Clear हो गया। आप चाहो मेरी बात को सुनना ध्यान से भाई, A by B into C है, यहाँ पर कुछ ऐसा ही है, हाँ। इसका मतलब क्या है, A by B multiplied by C, numerator numerator से मल्टीप्लाई होता है तो ए सी बाय बी आ जाता है। तो यहाँ वन को मैं इससे मल्टीप्लाई कर दूंगी तो ऊपर मेरा आएगा वन माइनस साइन ए, और डिनोमिनेटर में यहाँ कुछ भी नहीं है, वन है, तो डिनोमिनेटर को मैं डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करूंगी तो मेरी वैल्यू यहाँ डिनोमिनेटर में आ जाएगी कॉस ए। ठीक है, ये इन दोनों को मैंने मर्ज कर दिया। और अब इस वाली ब्रैकेट पर आ जाओ तो इस ब्रैकेट में नीचे दोनों जगह कॉस ए है, तो मैंने कॉस ए को एलसीएम ले लिया, कॉस ए से कॉस ए कैंसिल वन, यहाँ कॉस से कॉस कैंसिल साइन ए। दो फ्रैक्शंस आपको दिख रहे हैं, दिख रहे हैं। अब आपने न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करना है, तो ऊपर ध्यान दो, one minus sine A, one plus sine A, A minus B और ए प्लस बी, क्या फॉर्मूला होता है, A square minus B square. तो ये बन जाएगा वन का स्क्वायर माइनस साइन का स्क्वायर, और नीचे जब कॉस ए को कॉस ए से मल्टीप्लाई करोगे तो कॉस स्क्वायर ए, वन का स्क्वायर बच्चे वन ही होता है, one minus sine square A by cos square A. और अपनी आइडेंटिटी क्या थी याद कर लो, सभी आइडेंटिटी याद होनी चाहिए। Sine square A plus cos square A is equal to one, sine square को राइट में ले जाओ तो कॉस स्क्वायर ए आ जाता है one minus sine square A. तो ये न्यूमरेटर की टर्म भी बन जाएगी कॉस स्क्वायर ए, डिनोमिनेटर में भी कॉस स्क्वायर ए, दोनों कैंसिल होकर वन आ जाएंगे, which is our right hand side. और यही चीज़ हमने प्रूव करनी थी। ये देख लीजिए, पूरा क्वेश्चन एक सिंगल फ्रेम में मैंने डाल दिया है। आप इसको पोज करके नोट भी कर सकते हो, साथ साथ भी नोट कर सकते हो। और मैं तो कहूँगी कि पहले आप अपना लेवल पे इसको ट्राई करो, तब आप आगे इस, मेरी वीडियो की हेल्प लो। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। ये देखिए, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, और ये है बच्चे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व।
आ, एक घड़ी की मिनट की सुई जिसकी लंबाई 14 सेंटीमीटर है, उस सुई द्वारा पाँच मिनट में रचित क्षेत्रफल ज्ञात करो। The length of minute hand of a clock is 14 centimetre, find the area swept by the minute hand in five minutes. अब मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे, कोई भी कैसा भी क्लॉक हो, उसकी जब सुई रोटेट होती है तो वो एक सर्कुलर पाथ बनाती है ऑलवेज, तो एक सर्कल बनेगा और मिनट हैंड यहाँ से यहाँ तक जा रही है तो ये रेडियस ऑफ सर्कल हो गई, जिसकी लेंथ 14 सेंटीमीटर है तो ये रेडियस आपका 14 सेंटीमीटर हो गया। अब इस मिनट हैंड ने 5 मिनट्स में कितना पाथ, कितना एरिया कवर किया, एरिया अब ये 12 पे है, ठीक है, ये भैया आपकी 12 पे है और 5 मिनट्स में ये कहाँ पहुँच जाएगी, 1 पे पहुँच जाएगी। तो ये सुई यहाँ से चलकर यहाँ तक आई तो इसने इतना सारा एरिया कवर किया, which is nothing but the sector of a circle. ये और कुछ भी नहीं है, ये एक वृत्त का त्रिज्या खंड है, है ना, क्योंकि दोनों ये त्रिज्याएं हो गई चौदह और ये पूरा क्षेत्रफल त्रिज्या खंड हो गया, तो ये एंगल कितना है, बस यही एक छोटा सा काम रह जाता है। ये वैसे आपको वर्बल याद होना चाहिए, तो मैं आपको समझा दूं बेटा कि अगर मिनट की सुई बारह पर है आपकी, मेरी बात सुन लो, अभी दस बज रहे हैं तो मिनट वॉच जो है बारह पर है, ग्यारह बजेंगे तब मिनट वॉच दोबारा घूमकर बारह पर आएगी, यानी एक घंटे में ये अपना एक राउंड पूरा करती है। एक घंटे का मतलब है कि 60 मिनट्स में एक राउंड पूरा करती है। एक राउंड पूरा करने का मतलब 360 डिग्री का एंगल पूरा करती है, यानी 60 मिनट्स में ये 360 डिग्री का एंगल कवर करती है, तो एक मिनट में 360 बाय 60 यानी कि 6 डिग्री का एंगल कवर करेगी। और यहाँ हमारे क्वेश्चन में पाँच मिनट हैं, तो फाइव मिनट में ये कितने डिग्री का एंगल कवर करेगी, थर्टी डिग्री का। तो हमारे पास अब एक ऐसा सेक्टर आ गया जिसका रेडियस 14 है और ये एंगल 30 डिग्री है, और अब आपने एरिया ऑफ this sector निकालना है, सारा आपने लिखना है। The radius of the circle is 14 centimetre. Hindi medium वाले क्या लिखेंगे कि भाई मिनट की सुई एक मिनट में छः डिग्री का कोण बनाती है, या एक मिनट में बनाया गया कोण छः डिग्री, पाँच मिनट में बनाया गया कोण तीस डिग्री। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भी लिखेंगे angle subtended in one minute is six degree, angle subtended in five minute is thirty degree. तो area swept by the minute hand in five minutes, तो जो रचित क्षेत्रफल है जिसे मैं हिंदी में कहूँगी पाँच मिनट में, मैं स्टेटमेंट नहीं लिख रही हूँ, आप अपने आप लिखेंगे पाँच मिनट में रचित क्षेत्रफल, तो वो इस त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल हो जाएगा, जिसका फॉर्मूला होता है theta by three sixty into pi r square, theta thirty, by three sixty into pi का मतलब ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर स्क्वेयर का मतलब आर फोर्टीन है तो फोर्टीन इंटू फोर्टीन। एक बात और बता दूं, ये बात अगर किसी बच्चे को समझ ना आई हो तो भी एक मोटी सी बात क्या है भाई, मिनट की सुई बारह पे है, पंद्रह मिनट में तीन पे आ जाएगी तो कितना एंगल कवर करेगी, नब्बे डिग्री का। भाई पंद्रह मिनट में तीन पे आ गई तो कितने डिग्री का एंगल हो गया, नब्बे डिग्री का। तो एक मिनट में कितने डिग्री का हो जाएगा, छः डिग्री का। तो वही बात यहाँ आ जाती है। तो अब देखो जीरो से जीरो कैंसिल, सेवन टू जा फोर्टीन, तीन से कट करोगे बारह, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स और ये इलेवन। आगे नहीं कट रहा है तो ये आ जाएगा one hundred fifty four by three centimetre square. तो ये एरिया मिनट हैंड ने कवर किया पाँच मिनट में। मैं होप करती हूँ आपको समझ आया है। नहीं आए तो कमेंट बॉक्स में लिखें, मेरा telegram ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप है, उनको भी आप ज्वाइन कर सकते हो। चलिए सेक्शन सी पर आ जाते हैं। तीन तीन नंबर के अपने दो क्वेश्चन हैं, उनको देखते हैं फटाफट। आंधी आने से एक पेड़ टूट जाता है, टूटा हुआ भाग इस तरह मुड़ जाता है कि पेड़ का शिखर जमीन को छूने लगता है। देखो भैया ये पेड़ है बेटा जी, यहाँ से टूटा, टूटने के बाद ये जो ऊपर वाला हिस्सा है ये ऐसे नीचे की तरफ ऐसे गिर गया और यहाँ जमीन को छूने लगा, यानी ये यहाँ से गायब हो गया। क्लियर है, समझ आ रही मेरी बात? और उसके साथ तीस डिग्री का कोण बनाता है, किसके साथ, जमीन के साथ तीस डिग्री का एंगल बनाता है। पेड़ के पाद बिंदु की दूरी जहां पेड़ का शिखर जमीन को छूता है, ये पेड़ का फुट पॉइंट है, ये पेड़ का टॉप पॉइंट है, इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो एट मीटर है। पेड़ की ऊंचाई ज्ञात करो। A tree breaks due to storm and the broken part bends so that the top of the tree touches the ground making an angle of thirty degree with it. The distance between the foot of the tree to the point where the top touches the ground is eight meter. Find the height of the tree. ये बात ध्यान रखना, ये क्वेश्चन मैंने जानबूझ के डाला है, कई बार आप इसमें गड़बड़ कर देते हो, तो कहानी आपको समझ आ गई होगी। अब हम यहाँ बनाएंगे, पेड़ के हैं दो हिस्से, A is the foot of the tree, पेड़ का पाद बिंदु है ये, बी से पेड़ टूटा और टूट के मुड़ा और मुड़ के इसका जो टॉप पार्ट है वो सी है, वो यहाँ गिर गया, और ये जो एंगल इसने बनाया जमीन के साथ वो थर्टी डिग्री है, और ए और सी के बीच की जो दूरी है वो आठ मीटर है। अब क्वेश्चन को समझना, इसने कहा पेड़ की ऊंचाई बताओ। पेड़ की ऊंचाई का मतलब है आपको ए बी भी निकालना है और बी सी भी निकालना है, क्योंकि ये भी पेड़ का टूटा हुआ भाग है, और फिर दोनों को जब आप जोड़ोगे तो पेड़ की हाइट आ जाएगी। तो ये सब आप अपना एग्जाम में लिख कर आएंगे। थोड़ा स्लाइड कर लेते हैं और यहाँ पर अब मैं आपको क्वेश्चन समझाती हूँ। पहले ए बी निकालना है, तो देखो मेरी बात सुन लो, ये नाइन्टी का एंगल है तो परपेंडिकुलर हो गया ए बी, बेस हो गया ए सी जो कि एट मीटर है, और हाइपोटेन्यूज हो गया बी सी, और थीटा आपका हो गया थर्टी डिग्री। अब इसी ट्रायंगल में टेंजेंट थीटा होता है परपेंडिकुलर बाय बेस। थीटा लगा लो, सी लगा लो, टेंजेंट थर्टी, परपेंडिकुलर का मतलब ए बी और बेस अभी मैंने लिख दिया है एट है। टेंजेंट थर्टी की वैल्यू होती है one by root three is equal to A B by eight. Eight को इधर ले जाओ तो eight by root three is equal to A B. इस तरह से आ जाए तो आपने रैशनलाइज जरूर करना है। A B is equal to eight by root three into root three by root three, यानी कि eight root three by three metre. ये ए बी वाला पार्ट आपका आ गया। अब बच गया बी सी। बी सी हाइपोटेन्यूज है, बेस मुझको पता है। हाइपोटेन्यूज और बेस से क्या बनता है, कॉस थीटा। कॉस थीटा होता है बेस बाय हाइपोटेन्यूज। बेस है ए सी, हाइपोटेन्यूज है बी सी, ठीक है। थीटा थर्टी डिग्री है, ए सी की वैल्यू आठ है, बी सी की वैल्यू मुझे नहीं पता, मुझे कैलकुलेट करनी है। कॉस थर्टी की वैल्यू होती है under root three by two is equal to eight by B C. इसको बच्चे हम कर लेंगे cross multiply. Under root three B C is equal to eight two जा सिक्सटीन, तो बी सी की वैल्यू आ जाएगी सिक्सटीन बाय रूट थ्री। तुरंत मैं रैशनलाइज कर रही हूँ, root three by root three, तो ये हो जाएगा sixteen root three by three. ये बी सी आ गया, ये ए बी आ गया। हमने करना क्या है, हमने ट्री की हाइट फाइंड करनी है। पूरा क्वेश्चन एक फ्रेम में डाल दिया है। तो जो पेड़ की ऊंचाई आएगी, ट्री की जो हाइट आएगी वो आएगी A B plus B C, ठीक है, यानी eight root three by three और sixteen root three by three, ये वाला हिस्सा सब में सेम है। थ्री एल सी एम आएगा, थ्री एल सी एम आएगा, तो वैसे मैं डायरेक्ट कर देती पर आपको मैं अच्छे से समझाना चाह रही हूँ। तो ये हो जाएगा twenty four by three root three, three eight जा ट्वेंटी फोर, देख लो एक बार, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, तो ये बन जाएगा एट रूट थ्री मीटर। ये आपका फाइनल आंसर आएगा जो आपकी पेड़ की ऊंचाई होगी। आपने ये नहीं है कि ए बी को देखकर आपने पेड़ की ऊंचाई बना दिया और आपने ये क्वेश्चन कर दिया तो रोंग हो जाएगा। पेड़ की हाइट में दोनों पार्ट्स को आपने यहाँ पर जोड़ना है। और जल्दी से अब हम चलते हैं अपने Sample Paper के लास्ट क्वेश्चन पर, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं।
लेक्चर अगर हेल्पफुल लगता है तो एंड करने से पहले मैं कहना चाहूँगी कि सभी बच्चे अभी लास्ट क्वेश्चन देखने से पहले ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दें ताकि उनको भी कुछ इससे बेनिफिट हो सके। ठीक है, चलिए अब देखते हैं लास्ट क्वेश्चन। सिद्ध कीजिए कि एक वृत्त के परिगत समांतर चतुर्भुज एक समचतुर्भुज होता है। Prove that the parallelogram circumscribing a circle is a rhombus. क्या कह रहा है ये? ये कह रहा है कि भैया एक सर्कल है और उस सर्कल के चारों तरफ एक पैरेललोग्राम है, यानी कि एक समानांतर, अरे एक मिनट भाई, एक समानांतर चतुर्भुज है उसके चारों तरफ, ठीक है, समानांतर चतुर्भुज है जो उसको सरकमस्क्राइब कर रहा है, यानी कि उसको चारों तरफ से टच करता हुआ जा रहा है। मान लीजिए इसका नाम है ए, बी और भाई सी और डी। तो आपको जो गिवन है, जो दिया है, वो आप देख लीजिए कि ए बी सी डी एक क्या है, पैरेललोग्राम है। जब ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है, गिवन में लिखेंगे आप, तो क्या क्या क्वालिटीज होती हैं पैरेललोग्राम की? जो अपोजिट साइड्स होती हैं वो इक्वल होती है, यानी ए बी की लेंथ सी डी के इक्वल है और भाई बी सी की लेंथ ए डी के इक्वल है। ये तो आपको गिवन है। सिद्ध क्या करना है, प्रूव क्या करना है, मैं दोनों लैंग्वेज में मैनेज करने की यहाँ कोशिश कर रही हूँ, थोड़ा आपने भी एडजस्ट करना है। टू प्रूव, हमें क्या प्रूव करना है कि ए बी सी डी एक रोम्बस है, A B C D is a rhombus, A B C D एक समचतुर्भुज है। समचतुर्भुज क्या होता है? जिसकी चारों साइड्स इक्वल होती हैं, यानी आपने एक्चुअल में दिखाना क्या है कि A B is equal to B C is equal to C D is equal to D A, ये मुझे शो करना है। समझ में आ गया क्वेश्चन? थोड़ा सा मैं पेज को अप कर लूँ अच्छे से। अब हम यहाँ से करते हैं स्टार्ट। प्रूफ पे आ जाओ, प्रूफ पे आ जाओ, प्रमाण पे आ जाओ। क्या प्रूफ दोगे? सर्कल के चारों तरफ है। अगर मैं ए, देखो अब ये सर्कल को चारों तरफ से टच कर रहा है तो इनको नाम दे दो, ए बी सी डी तो हो गया, तो इसको नाम दे दो ई एफ या पी क्यू आर एस कर लो, ऐसा करो आसान रहेगा थोड़ा, है ना। पी क्यू आर और S, P Q R S, A B C D एक पैरेललोग्राम है जो वृत्त को क्रमशः पी क्यू आर व एस पर स्पर्श करता है। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भी सुन लें, A B C D is a parallelogram which touches the circle at points P Q R and S respectively. Clear हो गया? एंड, और ये एंड आ गया कि ये दोनों बातें तो हमें पता ही हैं। अब प्रूफ पे आ जाओ। देखो भाई, ए एक बाहर कोई पॉइंट है और ए एस और ए पी दोनों टेंजेंट है। भाई ये अगर सर्कल है और यहाँ कोई पॉइंट से अगर मैं ये दो टेंजेंट ड्रॉ करती हूँ तो इनकी लेंथ ऑलवेज सेम होती है, ये बात हमें पता है। उसी रिजल्ट को अब हम यहाँ यूज़ करने जा रहे हैं कि ए से दो टेंजेंट्स जा रहे हैं। आप यहाँ एक बात लिख देना कि किसी बाह्य बिंदु से जो वृत्त पर स्पर्श रेखाएं खींची जाती हैं वो हमेशा बराबर होती हैं। Tangents from an exterior point to the circle are always equal, ये लाइन आप यहाँ पर लिखेंगे। अब देखो A P is equal to A S, भाई ए पी की लेंथ ए एस के इक्वल है। बी से जो टेंजेंट जा रहे हैं बी पी और बी क्यू, इनकी लेंथ इक्वल होगी, B P is equal to B Q. थोड़ा ये सेटिंग करनी पड़ेगी, यहाँ ध्यान देना। सी क्यू और सी आर इक्वल है, C Q is equal to C R and at last D S और डी आर इक्वल है, D S is equal to D R. अब हमें इनको क्या करना है, एडजस्ट करके ऐड करना है कि हम क्या शो करना चाह रहे हैं। तो मैं लूँगी इसको लेफ्ट में और बीपी को लेफ्ट में और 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 इसको अब मैं क्या करने जा रही हूँ, मेरी बात सुनो थोड़ा सा, अब ये चीज़ हमें एडजस्ट करनी पड़ेगी। इस चीज़ को अब मैं लिखने जा रही हूँ C R is equal to C Q, C R को मैं इधर ले आई और D R is equal to D S, क्यों किया मैंने ये देखना। अब इन सबको हम जोड़ देंगे, इन चारों को जोड़ने पर on adding these four equations, अब इन चारों को जब मैं जोड़ूंगी, ध्यान देना, इन चारों को मैं लेफ्ट में रखूंगी जिन पर मैंने टिक लगाया है। ये सेटिंग अभी मैंने की है, कैसे की है वो मैं बताऊंगी। A P plus B P plus इधर क्या है ये सी आर और ये इधर क्या है डी आर। मैंने कैसे एडजस्ट किया कि ये दोनों, ये वाली साइड इन दोनों को जोड़ के, इन दोनों को जोड़ के ये वाली साइड बनेगी, तो ये मैंने लेफ्ट में रखे और इसके सामने मैं डीसी लाना चाह रही हूँ, इसलिए मैंने डी आर और सी आर को लेफ्ट में रखा है। क्लियर है? और राइट साइड में क्या आ जाएगा, A S plus B Q plus C Q plus D S. अब देखो A P plus B P ये बन गया A B, C R plus D R ये बन गया डी सी, ये इक्वल टू नहीं आएगा, यहाँ प्लस का साइन आएगा, plus C D, C D लगा लो या डी सी लगा लो, is equal to A S और डी एस को जब आप ऐड करोगे, ध्यान से देख लो भाई, आ, ध्यान से देखना है, ए एस और डी एस को जब आप ऐड करोगे तो आपका ए डी बन जाएगा और इन बीच वालों को जब आप ऐड करोगे तो आपका बी सी बन जाएगा। अब आ जाए मेन पॉइंट पर, ए बी और सी डी की लेंथ इक्वल है, तो यहाँ ए बी और सी डी दोनों की जगह मैं ए बी लगा देती हूँ, ए बी प्लस ए बी। अब सुनना, ए डी और बी सी की लेंथ भी इक्वल है, तो मैं यहाँ दोनों जगह बी सी लगा देती हूँ क्योंकि ए डी बी सी के इक्वल है। यहाँ आपने रीजन देना है भाई, समीकरण नंबर एक का प्रयोग करते हुए using one, A B plus A B, left side में हो गया टू ए बी टू ए बी दिख रहा है ना आपको, और राइट साइड में हो गया टू बी सी। टू से टू कैंसिल हो गया, ए बी किसके इक्वल आ गया, बी सी के। अब समझना बात को, थोड़ा सा छोटा करते हैं, थोड़ा क्या ज़्यादा ही छोटा हो जाता है फिर ये। चलो देखो जरा एक बार भाई, अब ये आपका यहाँ पैरेललोग्राम था, मैं एक बार फिर से बना के दिखा रही हूँ। इस पैरेललोग्राम में मेरी बात सुनना ध्यान से, ये साइड इसके इक्वल थी, लेकिन ये साइड इसके इक्वल भी आ गई, बहुत ध्यान से सुनना। लेकिन ए बी किसके इक्वल है, डी सी के। ए बी बी सी के इक्वल आ गया, लेकिन ए बी डी सी के इक्वल पहले से है, तो बी सी किसके इक्वल हो गया, डी सी के। भाई बी सी और डी सी भी इक्वल हो गए, लेकिन बी सी किसके इक्वल है, ए डी के। बी सी किसके इक्वल है, ए डी के, तो ये ए डी के भी इक्वल हो गया, तो ये ए डी के भी इक्वल हो गया, और ए बी के इक्वल तो था ही था, तो चारों साइड्स इक्वल आ गई। और ये जो गिवन फिगर थी जिसे हम रोम्बस बोल रहे थे, ये हमारी फिगर जिसे हम पैरेललोग्राम बोल रहे थे, ये फिगर हमारा एक रोम्बस बन जाता है, समचतुर्भुज बन जाता है, चारों भुजाएं बराबर आ जाती हैं। तो ये आपका कंप्लीट Sample Paper था। मैं होप करती हूँ कि ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। जाने से पहले मैं जल्दी से एक बार फिर आपको बताना चाहूँगी कि ये Sample Paper आप ट्वेल्थ और टेंथ के लिए अपना प्रिपरेशन के लिए इनको यूज कर सकते हैं। बहुत अच्छे सैंपल पेपर्स हैं आपके, और हिंदी मीडियम के लिए भी मैं बहुत जल्द आपको सैंपल पेपर सजेस्ट करने वाली हूँ, तो मेरे साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को शेयर भी करें। Thank you.